जन के लिए राष्ट्रपति भवन का अमृत उद्यान साल में दो बार खोलने का निर्णय लिया गया है। लोग फूलों का दीदार कर सके, इसके लिए अब 16 अगस्त से 17 सितंबर तक एक महीने के लिए अमृत उद्यान खोला जाएगा। आजादी के अमृत महोत्सव के तहत ये कदम उठाया गया है। ऐसा पहली बार हो रहा है जब राष्ट्रपति भवन के अमृत उद्यान का साल में दो बार लोग अवलोकन कर सकेंगे। इसका उद्घाटन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू कल करेंगी। आम लोग अमृत उद्यान के अवलोकन के लिए ऑनलाइन बुकिंग करा सकते हैं। राष्ट्रपति की उप प्रेस सचिव नाविक गुप्ता ने कहा कि अब अमृत उद्यान साल में आमजन के लिए दो बार खोला जाएगा।
इसका सबसे प्रमुख उद्देश्य यही है कि ज्यादा से ज्यादा लोग राष्ट्रपति भवन में आएं और अमृत उद्यान में जो फ्लावर्स, जो ट्रीज जो हमने लगाए हैं तो उसका मजा लें, उसका आनंद लें। तो इसीलिए इसको अमृत उद्यान को इस बार तीन महीने के लिए खोला जा रहा है। दो महीने का जनवरी टू मार्च में हमने खोला था और अभी एक महीने के लिए और इसको खोला गया है। जी जी जी, ये राष्ट्रपति जी का हमेशा से यही है कि ज्यादा से ज्यादा लोग राष्ट्रपति भवन से जुड़ें और इसीलिए हम लोगों ने ये निर्णय लिया है कि एक महीने के लिए और इसको खोला जाएगा ताकि इस मौसम में भी जो जो फूल खिलते हैं तो उनका मजा लोग यहाँ पे आके लें।
राष्ट्रपति भवन का अमृत उद्यान इस बार 16 अगस्त से खुल रहा है आम जनता के लिए और यह एक महीने के लिए खोला जा रहा है। 16 अगस्त से लेकर के 17 सितंबर तक आम जनता जो है यहाँ पे अमृत उद्यान में आकर के भ्रमण कर सकती है। सबसे बड़ी बात यह है कि ऐसा पहली बार हो रहा है। इसके पहले अगर देखा जाए तो जनवरी के लास्ट में, फरवरी के फर्स्ट में आम जनता के लिए खोला जाता था और आम जनता यहाँ पे आती थी और तमाम जो है तरह तरह के जो फूल है इसका दीदार करती थी। लेकिन इस बार देखा जाए तो राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के कहने के बाद ऐसा निर्णय लिया गया है कि आम जनता के लिए इस बार मानसून सेशन में जो है मानसून चल रहा है तो इस समय जो है आम जनता के लिए खोला जाए ताकि लोग आएं और गर्मी के फूलों का यहाँ पे दीदार कर सकें। पंद्रह एकड़ में जो है ये राष्ट्रपति उद्यान जो है अमृत उद्यान जो है फैला हुआ है। इसके पहले इसका नाम मुगल गार्डन था, मुगल गार्डन के नाम से लोग इसे जानते थे, लेकिन देश में इस समय आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है और उसी क्रम में इसका नाम बदल करके अमृत उद्यान रख दिया गया है। आप देख सकते हैं कि इस समय यहाँ पे गर्मी पड़ रही है, उसके बावजूद गर्मी के जो फूल हैं, रंग बिरंग जो फूल हैं, यह लोगों को आकर्षित करते हैं। और ऐसे में अगर देखा जाए तो 2023 की अगर बात की जाए तो जनवरी 29 जनवरी 2023 में आम जनता के लिए इसे खोला गया था और दो महीने के लिए खोला गया था। 2023 में देखा जाए तो एक बड़ा बदलाव हुआ है, जनमानस में एक पॉजिटिव मैसेज आए, इसको लेकर के जो है सरकार की ये सोच है, राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू की ये सोच है और इसी को लेकर के यह कदम उठाया गया है। कैमरा पर्सन राहुल के साथ राजीव तिवारी, Sach Bedhadak, दिल्ली।